औरियर जंगल तो आज इस मैं पुरुवान जल के परचार में आया हूँ यहां मतली शहर बदोई यह दो लोग सबा सिटूम पर आज योगी आदीतान जी की दसबा है वहां मैं आदी जाने वाला हूँ उसके साथ साथ कल मतलब लालगांज है जोनपूर है वहां भी मतलब गौराम रखे थे उसमें मैं जाने वाला हूँ और बड़ारस की जो सीट है वारानसी की मानने इनरील मुदी जी की है यहां आज जो शाम पूराम होगे तो भी मैं आटिन करने वाला हूँ और यहां जो बीजीपी का उपीस है वहां भी मैं भेट करने वाला हूँ और कल सिदार्द का उत्तम बुद्ध जी की जेंति है तो इस जेंति के उसर बर मैं खुद बुदिष्ट हूँ और सारनाथ में पहली बार मैं बुद्ध जेंती मनाने के लिए मैं इदर आया हूँ और मैं कल सुबे सारनाथ जाने वाला हूँ तो इसी तरह मतलब जो पुर्वान चल की पंदी सिटे है पंदी सिटों पर बीजी पे और न्डिय को आप चुन कर दिजी यावान करने के लिए मैं आज यहां प्वारन अश्या आया हूँ देजबर में माहौल बहुत अच्छा है तिस तरह 543 सिटोंबर जुनाव होने जा रहा है देजबर में और इसके पहले बीजेपी साउथ इंडिया में उतने स्ट्रॉंग नहीं थी कली करनाटक में बीजेपी की सीट ज्यादा जुनकर आती थी लेकिन अभी इस वक्त मतलब साउथ इंडिया में पांडे जरी में बीजेपी स्ट्रॉंग है उसके बाद बाद तमिल नाडू में भी मतलब पीम के और कई चोटे मोटे पार्टियों के साथ उनका अलाइंस होआ है इंडिया वहाँ अच्छी मतलब वहाँ सीटे मिलेगी अंधरा में चंद्रा बापो नाडू जी के साथ अलाइंस होने से जो पचिस सीटे अंधरा किये है उसमें कापी 20-22 सीटे चुनकर आने की दसंभावना है इंडिया की और करनाटक में भी आठरा बीच से उपर सीट चुनकर आएगी तेलंग अनामी अभी विजेबी की तिन चार सीटे है अभी वहाँ आठ नो दज सीटे चुनकर आ सकती है इसे तरह माहूल जो है बहुत अच्छा है और पूरे देश भर में चार सो बार कर जो नाना मोधी जी ने दिया है तो चार सो बार हम जरूर करेगी अईसा हमें बोला श्वास है बुझे रखता है नाना पटोल हमारे महराष्ट के कॉंग्रिस पार्डी के अलदिक्ष है कई साल वो बीजेपी में वी रहे बीजेपी की मेमोरा पारलर्लमेंट भी रहे है यहीं ठोड़कर अभींगरेश भी जाए चिले गए है और यूगी जी को अनावन कहना ठीक नहीं है इसा तरख आरूप में बिल्कुल तत्य नहीं है यूगी जी तो मतलब रामभक्त है रावल गांदी जो है मैलाओं मैलाओं में खटाखट लाग रुपे जमा होगे लेकिन उनको यह मालूप नहीं है कि चार जून को अईसा रिजल्ट आएगा कि मतलब लोग मुदी जी के नाम पर कमल पर पटापट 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 नरवाएगे और मुदी जी को भारी ओटूंचे चुनकर लाएगे तो राओल गांधी घार पर सत्रय आने वाली नहीं है तो यह घटापट खटापट की क्या करेगे मतलब जो पाग व्यड़ सकाश्मिर है यह पाग व्याप सकास्मिर पर पकिस्तान का गोयादिकार नहीं है वो कास्मिर का हिला का रहा है लेकिन इसके पहले वो जो हरी सिंग राजा थे जब देश को आजादी मिली थी तब हरी सिंग राजा के तावे में जम्मो कास्मिर था लेकिन आचानक पाकिस्तान ने आजादी आनाउंस हुई और पाकिस्तान ने आचानक हमलागा करके कासिमेर का उन्थर्ड पार्ट अपने तावे में ले लिया है तो इसके पहले जब सतर सालों तक कॉंग्रेज पार्टी के सरकार थी उन्होंने मतलब पीओके को अपने तावे में लेना चाहिए था लेकर ऐसा हुआ नहीं मैंने भी पार्लेमेंट में बहुत बारे मांग की है कि एक दिन ऐसा आएगा कि पीओके मतलब भारत में आएगा और आज वहां के लोग भी भारत में लिए उस्थक है और जरूर मतलब कुछे दिनों के पाबाद ही क्योंकि अपने कास्यमेर भी आएगा भारत में आएगा वुभाइसे ही जिगा रहा है दस साल की सरकार थी तब क्यों नहीं लिया तेंस्वा सुझे काम को करना है एक साथ सब काम नहीं होता है एक वारा सर्जिक रखायक है की या है और पाकिστान के साथ हम दुष्मनी करना नहीं चाहते पाकिस्तान ने मतलब आतंगवादी activities को मतलब रोकना चाहिए और भारत के साथ दोस्ती करने के लिए उन्होंने तयार होना चाहिए तो ये पाकिस्तान की economy develop हो सकती है पाकिस्तान के लोगों को नहीं मिल सकता है भारत के साथ जगडा करने से उनको कुछ भी नहीं मिलेगा और पाकिस्तान ने से जब पाक व्यादस कास्मेर को भारत के हवाले करके भारत के साथ दोस्ती करने चाहिए न्हीं को गुमरा किया जारा है लेकिन बिलकुल गुमरा लेकिन Candice लिकिन कॉंग्रेस पार्टिया और इंडिया गाड़े वाले दलितों को गुम्रा कर रहे हैं लेकिन बीजेपी उनको सही रस्ते जागे लिए जाना चाहती है दलितों का आर्थिक और सोशेल जो मतलब उनका एक्स्परोडेशन हुआ है उनसे बचाने के लिए बीजेपी और इंडिया की सरकार जो है अच्छा का काम कर रही है और दलितों के लिए मतलब मेरे मंत्राले का बज़ेट एक लाग उनसाट हजार करोड का है आदिवासी का ट्राइबल का बज़ेट एक लाग दितित हजार करोड का है तो टोटल भजेट में मतलब हमको बहुत बड़ी रहा जो है ममाने मोदीजने नदी है